Students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। तो सभी बच्चे अपनी व्याकरण की पुस्तक व्याकरण भारती, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और आज का सेशन ध्यानपूर्वक अटेंड करें। तो बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है कारक, जिसे विभक्ति चिन्ह या परसर्ग भी कहते हैं। बच्चों, आज हमारा कारक पढ़ने का उद्देश्य उन चिन्हों के बारे में जानकारी हासिल करना है जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर बाकी शब्दों से उसका संबंध स्थापित करते हैं। बच्चों, जब भी हम कोई वाक्य बोलते हैं या लिखते हैं तो हम कुछ चिन्हों का प्रयोग करते हैं, जैसे ने, को, से, के लिए, पर, का, के, की, हे, में, अरे इत्यादि। इन चिन्हों को कारक चिन्ह कहा जाता है। इन चिन्हों के बिना वाक्य का सही अर्थ समझ में नहीं आता। तो आओ बच्चों, अब हम कुछ वाक्यों को पढ़कर इनकी जानकारी हासिल करते हैं। जैसे राम ने रावण को बाण से अपनी पत्नी सीता के लिए मारा। रावण आकाश से धरती पर गिरा। श्री राम की पत्नी रावण की कैद से मुक्त हो गई। रावण के मुख से अंतिम शब्द निकले, हे राम। तो बच्चों, इन वाक्यों में आए रंगीन शब्द ने, को, से, के लिए, पर, हे इत्यादि, ये सभी कारक चिन्ह हैं। यदि हम इन वाक्यों को इन कारक चिन्हों के बिना बोलते हैं, जैसे राम, रावण, बाण, अपनी पत्नी सीता, मारा, तो हमें इनका सही अर्थ समझ में नहीं आता। इसलिए वाक्य को उसके सही अर्थ में समझने के लिए इन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। तो आओ बच्चों, अब हम अपनी पुस्तक व्याकरण भारती के पाठ तीन टॉपिक कारक का अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, अपनी पुस्तक व्याकरण भारती का पाठ तीन टॉपिक कारक निकालें। इसका अध्ययन करने के लिए पेज नंबर 31 ओपन करें। यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं, उनमें से हम पहले कारक चिन्हों को पहचान कर उन्हें रेखांकित करेंगे। जैसे दीदी, माँ ने सेब, अंगूर और अमरूद खरीदे हैं। तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? ने, जो संज्ञा शब्द माँ के साथ आकर उसका बाकी के शब्दों के साथ संबंध बता रहा है। चलो फलों को धो लें। यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? को, जो संज्ञा शब्द के साथ आकर उसका बाकी के शब्दों के साथ संबंध बता रहा है। दीदी, इन फलों से चाट बनाएं। तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? से, ठीक है, तुम फल काटने के लिए चाकू ले आओ। तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? के लिए। रसोई से और कुछ लाना है? तो बच्चों, यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? से। चाट मसाले की डिब्बी भी ले आना। तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? की, जो संज्ञा शब्दों के साथ आकर उसका बाकी के शब्दों के साथ संबंध स्थापित कर रहा है। दीदी, चाट मसाला तो मेज पर ही रखा हुआ है, तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? पर। अरे, मुझे तो दिखा ही नहीं, तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? अरे। तो बच्चों, इन वाक्यों में आए रंगीन शब्द संज्ञा या सर्वनाम का अन्य शब्दों से संबंध बता रहे हैं और ये रंगीन शब्द ही कारक चिन्ह है। तो हमने ये जाना कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों से उसका संबंध जाना जाता है उसे कारक कहा जाता है। तो आओ बच्चों, अब हम इसके भेदों की जानकारी हासिल करते हैं। कारक के आठ भेद होते हैं। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। ये कारक के आठ भेद हैं और इनके साथ ये विभक्ति चिन्ह लगाए जाते हैं। जैसे दुकानदार ने सामान दिया, यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? ने। और जो संज्ञा शब्द दुकानदार के साथ आकर इसका बाकी के शब्दों के साथ संबंध बता रहा है, यहाँ पर ने कारक चिन्ह दुकानदार शब्द के साथ प्रयुक्त हुआ है, इसलिए यह शब्द कर्ता कारक है। कर्ता यानी काम करने वाला। देखो बच्चों, ने कारक चिन्ह किसके साथ लगता है? कर्ता के साथ, इसलिए दुकानदार यहाँ पर क्या है? कर्ता कारक। जावेद को जाने दो, यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह है? को। को कारक चिन्ह किसके साथ लगता है? कर्म कारक के साथ, इसलिए जावेद यहाँ पर कौन सा कारक है? कर्म कारक। इस पेंसिल से लिखो, से कौन सा कारक है ये? करण कारक, क्योंकि से यहाँ पर साधन के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। साधन यानी पेंसिल यहाँ पर एक सोर्स है, एक साधन है जिसके द्वारा लिखा जाना है, इसलिए से यहाँ पर साधन के रूप में प्रयुक्त हुआ है। पेंसिल शब्द यहाँ पर करण कारक है। आशा को पुस्तक दे दो, पुस्तक दे दो, यहाँ पर कौन सा भाव है? पुस्तक देने का भाव। जहां पर कुछ देने का भाव हो या किसी के लिए कुछ करने का भाव हो तो वह संप्रदान कारक कहलाता है। तो यहाँ पर पुस्तक देना शब्द यहाँ पर को कारक चिन्ह आशा संज्ञा शब्द के साथ प्रयुक्त होकर इसे संप्रदान कारक का बोध करा रहा है। पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं। पेड़ से पत्तों के अलग होने का भाव है, तो जहां पर अलग होने का भाव हो वहां पर अपादान कारक होता है। जया का काम अच्छा है। जया का उसके काम के साथ संबंध है, इसलिए जहां पर का, के, की इत्यादि कारक चिन्ह लगे हों वह संज्ञा शब्द संबंध कारक कहलाता है। घर पर लोग इकट्ठा हो गए हैं, तो यहाँ पर हमें स्थान का बोध हो रहा है, इसलिए यहाँ पर में, पर आदि कारक चिन्ह लगे हों वह संज्ञा शब्द अधिकरण कारक कहलाता है। अरे जरा मेरी भी सुन लो, यहाँ पर अरे पुकारने के भाव से प्रयुक्त हुआ है, इसलिए यह संबोधन कारक है। आओ बच्चों, आगे हम देखते हैं कि कारक चिन्हों के प्रयोग से संज्ञा और सर्वनाम का रूप कैसे बदल जाता है। देखो बच्चों, यहाँ पर संज्ञा यानी नाउन, यहाँ पर लड़का संज्ञा शब्द है, इसके साथ कोई भी कारक चिन्ह नहीं लगा। लड़का खाना खा चुका है। अगर हम इसके साथ कारक चिन्ह का प्रयोग करते हैं तो इसका रूप लड़का से लड़के बन जाता है, जैसे लड़के ने खाना खा लिया है। ऐसे ही बच्चों, सर्वनाम यानी प्रोनाउन, यहाँ पर वह सर्वनाम शब्द है, इसके साथ कोई भी कारक चिन्ह नहीं लगा। वह खाना खा चुका है। अगर हम इसके साथ कारक चिन्ह का प्रयोग करते हैं तो इसका रूप परिवर्तित हो जाता है, जैसे उसने खाना खा लिया है। तो बच्चों, इस पढ़कर हमें ये जाना कि कारक चिन्हों के प्रयोग से संज्ञा और सर्वनाम का रूप भी बदल जाता है। तो बच्चों, आज हमने कारक के बारे में पढ़ा। आप कारक के भेदों का चिन्हों सहित अध्ययन करेंगे, रफ कॉपी पर लिखकर इसकी दोहराई करेंगे। अगले टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।